ये चार वर्ड हैं, कमेंट ऑन जनरल ट्रेंड। मैं तीसरा वर्ड उठा रहा हूँ सर, जनरल। ये जनरल नहीं है sir, this is very specific, this is about election result day. Sir no, जब कांग्रेस आई थी तो 17.74% मार्केट ऊपर गई थी। मुझे पहले ये जानना है कि ये कहने की जरूरत क्या। वॉल्यूम अपन बात कर रहे थे, छिहत्तर हजार करोड़ का वॉल्यूम है तीन जून को ऑप्शंस में, इंडेक्स ऑप्शंस में प्रीमियम टर्नओवर तीन जून का, पांच जून को है एक लाख तीस हजार करोड़ का, छह जून को है सत्तानवे हजार करोड़ का, लेकिन बीच में चार जून आया जिसमें दो लाख तेरह हजार करोड़ का प्रीमियम टर्नओवर इंडेक्स ऑप्शन में है। इन exit polls ने भी किसी ना किसी तरीके से सबको बायस कर दिया कि यार बीजेपी की खुद की अकेली पार्टी की अपने आप से सरकार आ रही है। ये भी मोर और लेस एक तरीके सा तरीके का influence. Welcome Vikas ji, again आप एक रेगुलर गेस्ट बन चुके हैं। I think people know you by name and the the way you sort of counter from a legal point of view. इस बार थोड़ा ना ये वाला जो मुद्दा है या डिस्कशन पॉइंट है ना, this is more of a mix of legal and political and of course within the stock market space. तो इसमें थोड़ी हेल्प चाहिए मुझे टू अंडरस्टैंड कि जो भी um, ये पॉलिटिकल वॉइस निकला है stock market को लेके फ्रॉम बड़े बड़े leaders including our honourable prime minister, defence minister, finance minister, external affairs minister, and उसके बाद अपोजिशन की तरफ से राहुल गांधी हैज़ पिक्ड अप कि इसके ऊपर एक जेपीसी, एक जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी बैठनी चाहिए और इसका इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए कि ये भी एक स्कैम है लाखों करोड़ों रुपए का। Now this is involving capital markets, political stuff and legalities. तो मैं आपको एक कॉन्टेक्स्ट देता हूँ पहले कि तेरह मई को Amit Shah जी ने कहा कि stock market ऊपर जाएगा चार जून को, चार छः जून उनसे दो दिन निकले, चार जून निकला, फिर उन्होंने छः जून निकला, फिर उन्होंने काट के चार जून बोला। उन्नीस मई को प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी कहा, फिर आगे चल के अट्ठाईस मई में कहा उन्होंने, तीस मई को Nirmala Sitharaman जी ने कहा जो कि फाइनेंस मिनिस्टर हैं, चौबीस मई को S Jaishankar जी ने कहा। सबका मतलब बातें अलग अलग थी, लेकिन सबका मतलब ये था कि stock market ऊपर जाएगा। और कई कई केसेस में जैसे Amit Shah जी ने कहा या कि स्टॉक खरीद लो क्योंकि मार्केट ऊपर जाएगा, सो खरीदना चाहिए, मतलब द वर्ड बाय निकला है इन अ सेंस। सबसे पहले मैं सेबी की रेगुलेशन 2014 जो आ रही की उसमें नहीं जाऊंगा, पहले उसमें आऊँगा। मुझे पहले ये जानना है कि ये कहने की ज़रूरत क्या है।
Thank you for inviting me Ashin ji. देखिए, जब चुनाव चल रहा होता है तो आपने हमने अपने देखा है Political Leaders डिफरेंट पार्टीज़ के, और मैं तो बोलूँगा सारी पार्टीज़ के कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग कह रहे होते हैं, क्योंकि आई बॉल कैच करना होता है, लाइम लाइट में रहना होता है ताकि लोग उन्हें सुने, उनको फॉलो करें और इलेक्शन में उनका उनको उसका फ़ायदा मिले। क्योंकि ये मॉडल कोड लगा हुआ होता है, मॉडल कोड हमें पता है सोलह मार्च से लग लग गया था Election कमीशन से, तो बहुत सारी रेस्ट्रिक्शन हो जाती है गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से कि वो बहुत सारे स्कीम्स के बारे में, बेनिफिट के बारे में चला नहीं सकते और ज़्यादा बता भी नहीं सकते। गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट इलेक्शन के मॉडल कोड के आचार संहिता के पीरियड में नहीं कर सकते हैं। तो अब हम मार्केट पे आ जाते हैं, जैसा कि आपने जिक्र किया कि सभी ने बोला है मोर और लेस, चाहे होम मिनिस्टर हो, फाइनेंस मिनिस्टर हो या अपने ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हो, सभी ने बोला है मार्केट को लेके कि मार्केट बहुत ऊपर जाएगा।
करेक्ट।
इनफैक्ट ये भी बोला गया है कि स्टॉक भर लो, माल बहुत सारा ले लो चार जून से पहले, क्योंकि चार जून के बाद आप पकड़ नहीं पाएंगे मार्केट को। शायद मैं सही कह रहा हूँ, इसी इसी पे यही आपका कहना है। तो जैसे कि आपने बोला कि रेगुलेशन, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि सेबी, इसका वॉच डॉग कौन है, इसका रेगुलेटर कौन है फाइनेंशियल मार्केट का, सिक्योरिटी मार्केट का। तो ऑब्वियसली सेबी इसका रेगुलेटर है, सेबी इसको देखता है मार्केट के किसी भी मैनिपुलेशन को। इंटरेस्ट ऑफ इन्वेस्टर्स एक जो वर्ड है, एक लाइन है, उस पर काम करता है। तो हम सेबी के दो रेगुलेशंस हैं, सेबी रिसर्च एनालिस्ट रेगुलेशंस आप बताते रहते हैं, investor investment adviser regulation. Investment advisor वो है जो investment advice दे रहा है। अब investment advice क्या है? तो इन्वेस्टमेंट एडवाइजर हो गया आपके हिसाब से कि स्टॉक्स ले लीजिए, तो इन्वेस्टमेंट एडवाइजर तो हो ही गए सारे लोग कि बोल रहे हैं माल खरीद, पर investment advice क्या है? तो investment advice है सिक्योरिटी मार्केट में परचेज, सेल, अदरवाइज जो सिक्योरिटी मार्केट जो भी है हमारा है, जो एस सी आर ए में सेक्शन टू में डिफाइन है, उनमें बाय या सेल की बात को करना एक investment advice है।
हम्म।
लेकिन हमें ये ध्यान रखना भी ज़रूरी है कि प्रोवाइजो इसके जनरल एक्सेप्शंस क्या हैं, कौन सी बात को investment advice.
I know आप कहाँ जा रहे हैं।
मैं अभी मैं सिर्फ देखिए लीगल को बात कर रहा हूँ, किस Political Leader ने क्या बोला है वो बहुत अलग विषय है। हम अभी बात करते हैं कि लीगली उन्होंने कुछ वायलेट किया है कि नहीं किया है, वो थिन लाइन की जो हम बार बार बात करते हैं, तो उसके एक्सेप्शंस क्या है।
हम्म,
तो एक्सेप्शन तो हमको पता है कमेंट जनरल ट्रेंड पे, अगर हम इस एक एक पहला ही उसका पॉइंट पकड़ लें, जनरल ट्रेंड्स के ऊपर बात करना investment advice या research advice नहीं है। तो अगर मैं एक सवाल पूछना मैं एक सवाल पूछना चाह रहा हूँ आपसे और बताना भी चाह रहा हूँ कि कहीं किसी पर्टिकुलर स्टॉक्स का नाम तो नहीं आया है?
मैं मैं हाँ। I agree with you, और मुझे पता है कि आप क्या बताने वाले हो, और ये हम एक पिछली पॉडकास्ट में कवर ही कर चुके हैं, लेकिन मैं आईए की तरफ नहीं जा रहा हूँ, मैं आर ए रेगुलेशन की तरफ जा रहा हूँ। आईए में ये प्रोविजन प्रोवाइजो है, मैं आपसे सीखा हूँ ये बात। आर ए में ऐसा कोई प्रोविजन
नहीं, आर एन ए एक दूसरा चीज, R N A research report जो डब्ल्यू के अंदर जो डेफिनेशंस में डिफाइन किया है, रिसर्च रिपोर्ट क्या है, तो सिक्योरिटी मार्केट में buy and sell research report है। सिक्योर जो सिक्योरिटीज अपना डिफाइन किया गया एस सी आर ए एक्ट में डिफाइन किया गया।
हम्म।
अब एक्सेप्शंस क्या है, providing a basis for investment decision. अब यहाँ पे मैं आपका ध्यान चाहूंगा, and does not include the following communications. तो इंटरव्यू देना, किसी न्यूज़ चैनल पे आना, रिटर्न में newspaper के लिए इंटरव्यू देना, एक कम्युनिकेशन है, ये हमें बहुत अच्छे से पता है, ठीक है। Comments on general trends in security market, उन सारे नेताओं ने, I hope कि उनके पास अच्छे सिक्योरिटी मार्केट एडवाइजर भी रहे होंगे, उन्होंने जनरल ट्रेंड्स की बात करी कि मार्केट बहुत तेज है, मार्केट बहुत तेज है, माल भर लो।
हम्म।
ये लीगल पॉइंट है।
Let me counter comment on general trend, ये चार वर्ड हैं, कमेंट ऑन जनरल ट्रेंड। मैं तीसरा वर्ड उठा रहा हूँ सर, जनरल। ये जनरल नहीं है sir, this is very specific, this is about election result day 4 जून। उन्होंने जनरल बात नहीं की है, उन्होंने स्पेसिफिक बात की है कि 4 जून को जब Election result आएंगे, हम जीतेंगे, मार्केट ऊपर जाएगी। This is not a commentary on general trend, this is a specific.
नहीं, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल आप बहुत अच्छी बात कर रहे हैं, पर आप एक बात समझिए, ये सारी political parties होती हैं, वो यही तो बोलती है कि हम आएंगे मार्केट बहुत अच्छा हो जाएगा, बहुत इंडस्ट्री अच्छी हो जाएंगी, जॉब्स क्रिएट होगी, खपत डिमांड एंड सप्लाई ज़्यादा बढ़ेगी। अगर डिमांड एंड सप्लाई सर ज़्यादा बढ़ेगी, आप एक बार समझिए, तो कंपनी का प्रोडक्शन बढ़ेगा, कंपनी का प्रोडक्शन बढ़ेगा तो माल ज़्यादा बिकेगा, ज़्यादा बिकेगा तो फिर कंपनियों के शेयर का भाव बढ़ेगा।
इस बात का stock market से कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है। ये तो, ये तो एक जनरल, ये जनरल बात हो गई अक्रॉस इंडस्ट्रीज। एनीवे चलो ठीक है, मैं आइए आने के
नहीं, ए, एक, एक बहुत बड़ी, बहुत बड़ी वोटिंग, वोटर कम्युनिटी है, उसको हम भूल जाते हैं, वो वोटर भी है, वो इन्वेस्टर या ट्रेडर, वो एक वोटर भी है। देखिए सबको चढ़ते मार्केट में अच्छा लगता है, ये तो everybody is a fan of bull market, ये माना जाता है मार्केट ऊपर जा रहा है, सब कुछ अच्छा हो रहा है, ट्रेडर पैसा कमा रहा है।
करेक्ट करेक्ट हम्म
मार्केट नीचे जा रहा है तो बहुत कम लोग, जो मंदड़िया है, जिनको बेयरिस्ट कहते हैं हम, बियर मार्केट कहते हैं, बुलिश नहीं होते, जो निगेटिव होते हैं मार्केट को नीचे को लेके, वही कमा रहे हैं, वो बहुत लिमिटेड लोग।
हम्म करेक्ट
जैसे हम ऑप्शन, ऑप्शन बायर तो मैक्सिमम ऑप्शन बायर्स होते हैं, मैं नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स की बात कर रहा हूँ। वॉल्यूम तो देखिए ट्रेड क्या है, trade sum of buy and sell है। तो मैं इसमें आपको इंटरेस्टिंग बात ऐड करता हूँ सीम जी, आ, किसी भी Political Leader ने या किसी भी इंसान ने ये कहा है कि 4 जून से मार्केट बहुत तेज जाएगा, माल भर लो, ठीक है।
हम्म
मेरा एक सवाल है, सिर्फ एक सवाल, माल बेच कौन? अच्छा, what is trade? Trade is sum of buy and sell. मैंने बोल दिया माल भर लो, तो कोई तो मान रहा है कि ये माल भर लो वाली बात जबरदस्त नहीं है, मैं माल बेचता हूँ।
देता हूँ आंसर। मैं आपको एक इसका एंगल देता हूँ जो मेरे को खुद लगता है। माल भरना और माल बेचना दोनों चीज़ें चाहिए, करेक्ट? ट्रेड करेंगे, buy and sell both are required. 3 जून को मार्केट थोड़ी सी अप जाती है, मार्केट में ट्रेडर का, इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है कि 4 जून को ये चीज़ ट्रेंड जो है कंटिन्यू करेगी। और ये चीज़ बड़े बड़े मिनिस्टर्स ने भी बोली थी, बंदा मार्केट में पैसा लगा
3 जून को मैं ऐड कर दूंगा, 3 जून को एग्जिट पोल भी आया।
चार उसके बारे में भी आएंगे, एग्जिट पोल का भी मैं सिर्फ इस पे नहीं कह रहा हूँ, exit poll also is political ना, बट एनीवे तो 3 जून को लोगों ने माल भर लिया। माल भरने वाला कौन है? Retail trader. अब बड़े बड़े मिनिस्टर्स की बात तो रिटेल ट्रेडर सुनना ना, इंस्टीट्यूशन थोड़ी सुनता है। इंस्टीट्यूशन को तो पता है कि भाई हमें तो अपने हिसाब से जाना है, political party तो आती जाती रहेंगी। अब 3 जून को इन्होंने भर लिया, 4 जून को जिन्होंने भरा था माल उसको सस्ते में डंप करके इंस्टीट्यूशन भाग गया। ये भागता गया, भागता गया, पूरा दिन भागता गया। मार्केट को साढ़े छः, साढ़े पाँच, पौने पाँच, पौने छः, मार्केट को पौने छः परसेंट गिरा दिया सेंसेक्स में और ऑलमोस्ट छः परसेंट निफ्टी में गिरा दिया। अगले दिन मार्केट थोड़ी सी कंसोलिडेट होती है, बाइंग आने लग जाती है। उसके अगले दिन, आज अगर मैं बात करूं, कुछ दिन बीते, आज की अगर हम बात करें तो मार्केट फिर उसी लेवल पे पहुंच गई है सर।
जो कि तीन जून से पहले थी। मतलब कि जिन लोगों ने माल को भाव, अच्छे भाव पे बेचना था, बेच के निकल गए, फिर सस्ते में खरीदना था, खरीदा, फिर धीरे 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 उसका वैल्यू बढ़ा लिया, आज वो डबल प्रॉफिट पे है। इसको सर Pump and Dump भी कहते हैं स्टॉक मार्केट की भाषा में, जहाँ पे आप मार्केट को इन्फ्लेट कर देते हैं एक लेवल पे जाके, ऑपरेटर करते हैं ये पेनी स्टॉक्स में, और फिर जब एक लेवल पे आ जाता है फिर आप निकल जाते हो, फिर वो रिटेल ट्रेडर बैठा रहता है छोटे प्राइस पे, फिर धीरे धीरे बाकी लोग आके इंस्टीट्यूशन आके इसको उठा लेते हैं। ये मोर और लेस इस केस में मैं ही नहीं कह रहा हूँ कि इन्होंने करवाया है, बट हुआ सर ये रिटेल ट्रेडर ने मार्केट नहीं उठाई है वापस, या गिराई भी उसने नहीं थी इतनी जल्दी इतने वॉल्यूम के साथ। इसमें सर इंस्टीट्यूशंस हैं, मे बी कंपनीज हैं, बट इसके लिए मेरे पास प्रूफ नहीं है कोई।
नहीं, ये आपने बहुत अच्छा पॉइंट बोला है कि आप मार्केट ऊपर माल बेच दिया, थर्ड को ऊपर माल बेच दिया थर्ड जून को, क्योंकि मार्केट हाई था साढ़े तीन परसेंट, जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ सेंसेक्स के डेटा को मैं एनालाइज करके बात कर रहा हूँ, साढ़े तीन परसेंट मार्केट ऊपर गया उस दिन, बंद हुआ।
हम्म। हाँ।
मैं क्लोजिंग पे बात कर रहा हूँ, देखिए लो और हाई में बड़ा चीज़ होता है, किसने ट्रेड किया किसने ट्रेड नहीं किया।
करेक्ट। अब अब
अब आपके Pump and Dump पे आ रहा हूँ मैं, Pump and Dump बड़ा इंटरेस्टिंग है। अब
साढ़े तीन परसेंट पे मैंने सेल ऑर्डर लगा दी, अगले दिन सुबह आएगी मार्केट, मैंने सौ खरीदे थे और अब हज़ार बेच रहा हूँ। अब बताइए सुबह उतने मार्केट का क्या होगा?
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, देखिए ये बात तो ट्रेडर के पर्सपेक्टिव से बिल्कुल ठीक है। अब मैं इसमें एक बात करता हूँ, देखिए मैं एक न्यूज़ टाइम्स ऑफ इंडिया का एक न्यूज़ पढ़ रहा था, इसमें एक अपोजिशन के रिस्पेक्टेड लीडर है, उन्होंने बोला कि ये 30 लाख करोड़ का घोटाला हुआ।
हम्म।
मैं इसमें कुछ पॉइंट्स बताना चाह रहा हूँ। देखिए ये नोशनल मूवमेंट है, देखिए मार्केट है, हम मान लेते हैं मार्केट का कैपिटलाइजेशन 200 लाख करोड़ है, अगर तीन परसेंट मार्केट ऊपर नीचे होता है तो मतलब छह लाख करोड़ उस दिन M T M mark to market plus या माइनस होता है, यानी छह लाख करोड़ की वैल्यू बढ़ जाती है या वैल्यू घट जाती है। मैं स्टैंडर्ड मार्केट कैपिटलाइजेशन 100 लाख करोड़ ले लेता हूँ, एक्चुअल में बहुत ज़्यादा है, लेकिन एक राउंड फिगर बना के 100 लाख करोड़ ले लेते हैं एग्जाम्पल के लिए। जैसे हम एक, एक नंबर लेते हैं, हंड्रेड नंबर लेते हैं। तो अभी जो आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि रिटेलर ने थर्ड जून को खरीदा है। अभी मैं किसी एक चैनल पे ruling party, अभी भी क्योंकि वो पार्टी इंटरिम गवर्नमेंट तो रही है, रूलिंग साइड को हम बात कर लेते हैं, वो बोल रहे थे कि ये जो माल खरीदा गया है थर्ड जून वो सारा एफ आईज ने खरीदा और जो माल बेचा है वो सारा रिटेल इन्वेस्टर ने बेचा।
करेक्ट।
वो उनके पास मेरे से जल्दी डेटा आ जाता है, डेफिनेटली उनके पास ज़्यादा एक्सेस होती है, मेरे पास वो उतनी एक्सेस नहीं है, और एक्सेस है तो मैंने उतना रिसर्च नहीं कर पाया, लेकिन मैं उनकी बात को मानता हूँ। अगर वो कह रहे हैं कि ये माल रिटेलर ने बेचा है थर्ड को, थर्ड को रिटेलर ने ऊपर पे बेचा है और फोर्थ को कि लाइव रिजल्ट आना शुरू हो गए थे, बीजेपी को वो मेजोरिटी मिलती दिख नहीं रही थी, तो मार्केट ने नीचे जाना शुरू कर दिया और वहां पे माल रिटेल इन्वेस्टर ने खरीदा है क्योंकि उसको लग रहा था आएगा तो मोदी, उन्होंने वहां पे माल खरीदा।
हम्म। हम्म।
तो एक थ्योरी ये भी है कि रिटेलर ने थर्ड को बेचा था और फोर्थ को खरीदा। अब एक्चुअल पार्टिसिपेंट कौन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है।
क्योंकि अगर हम कभी भी देखें, देखिए मैं आपको एक फैक्ट बताता हूँ, आपने ही शेयर किया बहुत अच्छा, कि उस दिन अगर हम ऑप्शंस का डेटा देखें तो ऑप्शंस के डेटा में जो ट्रेडिंग वॉल्यूम्स हुआ है वो फ्यूचर से बहुत ज्यादा हुआ। तो कॉल और पुट ट्रेडर क्या करता है, कॉल और पुट दोनों लेके रख लेता है, मार्केट ऊपर जाएगा तो कॉल काम करेगी, पुट एक्सपायर जीरो हो जाएगी, मार्केट नीचे काम कर-, जाएगा, पुट काम करेगी, कॉल जीरो हो जाएगी।
करेक्ट।
And the end of the day he will make money. तो वो दिन तीन चार पाँच को हम ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी डे तो बहुत अच्छे से मान सकते हैं। मैनिपुलेशन किसने किया है ये बहुत इन्वेस्टिगेशन का विषय है।
पता क्या है, um, बोला ये गया था कि चार जून को माल खरीद लो, एंड जनरली देखा जाए तो रिटेल ही सुनेगा क्योंकि रिटेल को ही बोला गया था। अब ये डेटा रिटेल ने खरीदा है या बेचा है, किस दिन है, ये this is something that needs to be seen and checked. वही चीज़ राहुल गांधी भी सेइंग कि why don't you check and कि एग्जैक्टली किसके अकाउंट से पैसा निकला है और किसके अकाउंट में पैसा आया है। बट द पॉइंट इज, अगर इंस्टीट्यूशन ने भी सुना है, which is I think not a possibility, institution का नुकसान नहीं हुआ है इसमें फॉर श्योर, इसमें रिटेल ट्रेडर का भी नुकसान, ज़्यादातर रिटेल का ही नुकसान हुआ है, तो नुकसान तो हुआ ना, इंस्टीट्यूशन का ही हुआ हुआ ना। पॉइंट इज कि इस तरह की मैनिपुलेशन या इस तरह का मूवमेंट मार्केट में देखो, मैं अगर चार पांच टर्म्स का इलेक्शंस का देखूं तो जैसे हम बात कर रहे थे कि दो हज़ार उन्नीस में मार्केट पॉइंट सेवन परसेंट गिरी थी, दो हज़ार चौदह में जब रिजल्ट आए थे जिस दिन, उस दिन one point one two percent ऊपर गई थी। दो हज़ार नौ में मैं जाऊँ अगर, तो दो हज़ार नौ में जिस दिन रिजल्ट आया था उस दिन शनिवार था, लेकिन उसके जिस उसका अगला जो सोमवार था उस दिन मार्केट दो हज़ार नौ जब कांग्रेस आई थी तो सत्रह पॉइंट सात चार परसेंट मार्केट ऊपर गई थी। दो हज़ार चार में जीरो पॉइंट थ्री सेवन, उन्नीस सौ निन्यानवे एक परसेंट ऊपर, हर बार ऊपर गई है, कभी भी मार्केट ने छह परसेंट का ड्रॉप नहीं देखा है रिजल्ट्स के दिन। सो, पहली चीज इसकी जरूरत नहीं थी। देयर इज ए पॉसिबिलिटी, और मेरे पास इसको प्रूव करने के लिए कोई बात नहीं है, उसी चीज को जेपीसी की तरफ से बोला जा रहा है, but there is a possibility कि अगर ये बातें नहीं बोली जाती तो मार्केट का जो रुझान होता, ट्रेंड होते, शायद कुछ अलग होते based on the historical data जिस दिन Election result आते रहे हैं।
हम पर्टिकुलर, अ, एक स्टेटमेंट पे आ जाते हैं कि हमारे Political Leaders ने अभी ruling party को लेते हैं कि मार्केट में बाय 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 क्यों बोला कि खरीदिए खरीदिए खरीदिए। देखिए आप चुनाव प्रचार कर रहे हैं, आप बहुत सारे अपना जो आपका मैनिफेस्टो है उसमें बहुत सारी चीज़ें बोल रहे हैं, अच्छी अच्छी बहुत सारी चीज़ें बोल रहे हैं। अब अभी आप इन्वेस्टर नहीं, इन्वेस्टर के लिए जो ट्रेडर है उसको भी ये बताना चाहते हैं कि देखिए मैं आ रहा हूँ, मैं अपनी जो, अ, ग्रोथ स्टोरी है उसको बरकरार रखूंगा, और वो ट्रेलर था, अभी पूरी पिक्चर बाकी है, ठीक है।
ये तो कोई बात नहीं है सर। हम्म।
तो आप मार्केट में बने रहिए, मार्केट में और इन्वेस्ट करिए। अभी देखिए क्या है, अब इसको साइकोलॉजिकल तरीके से भी समझते हैं। मैंने असीम जी आपको बोल दिया कि मार्केट में और माल खरीद लिए लीजिए, मार्केट बहुत अच्छा जाने वाला है।
हाँ।
आपने एक प्रोमिनेंट फिगर्स बोल रहे हैं कि मार्केट अच्छा जाने वाला है, मैंने मार्केट ले लिया, तो कहीं ना कहीं जो वोटर है उसके मन में, आपकी बात को ही मैं बड़ा कर रहा हूँ, मन में आ जाता है कि मैंने उनके कहने पे माल खरीदा है, मुझे शायद वोटिंग भी उन्हीं को करनी चाहिए, क्योंकि अगर मैं उनको वोट कर रहा हूँ तो जो उन्होंने मार्केट बोला है बहुत तेज जाएगा तो मार्केट बहुत तेज चला जाएगा।
हम्म।
आपकी बात बात ठीक है,
अगर तो तो वोट अगर पर उसका नुकसान हो गया ना चार तारीख को तो उसका नुकसान हो गया तो वोट कर उल्टा पड़ गया उसको।
नहीं डिपेंड कर रहा है कि उसने माल काटा है कि नहीं काटा है। अब आप, आप देखिए,
अरे सर जनरली देखो मैं बात उसकी कर रहा हूँ जिसको पता नहीं है कुछ। जो सिर्फ़ इस बात पे पैसा लगा रहा है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। जिसको समझ है जिसको टेक्निकल अंडरस्टैंडिंग है एनालिसिस करके करेगा मैं उसकी तो बात कर ही नहीं रहा हूँ। तभी मैं इंस्टीट्यूशंस की बात बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ। मैं एक नॉर्मल रिटेल ट्रेडर जो वो ट्रेडर था भी नहीं तेरह मई को जब उन्होंने बोला तो डीमेट अकाउंट खोला उसने। पाँच दिन लगे उसको कह रहे भाई जल्दी कर चार जून से पहले पहले मेरे को स्टॉक चाहिए प्रॉफिट आना है मेरे को। मैं उस बंदे की बात कर रहा हूँ सिर्फ़ उस बंदे की। मैं ये भी देखना चाहूँगा कि तेरह मई से लेके जो चार जून है या एक जून है के बीच में डीमेट अकाउंट खुलने का ट्रेंड कैसे बढ़ा एकदम से? क्या बढ़ा? अगर बढ़ा है तो नया बंदा मार्केट में आया है नॉर्मल ट्रेंड से कंपैरेटिवली अगर बात करूँ तो। अगर एक परसेंट का भी अप ट्रेंड आया है नॉर्मल मार्केट को तोड़ के तो मेरे लिए वो जंप है, मेरे लिए वो एक आउटलायर है। एक परसेंट वो लोग हैं, वो सारे के सारे जिनको पता ही नहीं है कुछ, जो सिर्फ़ इस बात पे पैसा लगा रहे हैं, सुबह सुबह आए, हज़ार रुपये आए मेरे पास, हज़ार लगाया, मार्केट था नीचे, अरे ये क्या हुआ? उन्होंने तो कहा था जाएगा ऊपर, मेरे तो गया, अब मैं क्या करूँ? सर नौ सौ रुपये कट गया और बीस रुपये ब्रोकरेज और अस्सी रुपये एस
नहीं <laughs> आप अभी ये बात कर रहे हैं जो जिसने उस न्यूज़ पे माल खरीदा है और वो न्यूज़ परफॉर्म नहीं, उसने माल काट दिया है।
वो भी सरकार के पास है। अब बोलो। हाँ।
आप बहुत टाइम से आप इतना अच्छा चैनल चलाते हो, आप बोलते रहते हो कि मार्केट में सबको ट्रेडर नहीं बनना है।
हाँ।
अगर कोई एक अच्छी, एक, एक न्यूज़ पे, अच्छी बुरी छोड़ दीजिए, एक न्यूज़ पे ट्रेड करता है, सबको ट्रेडर नहीं बनना है, आप रेगुलर बोल रहे हो, तो आप तो ट्रेडर के लॉस की बात कर रहे हो।
उसने
असीम जी, आप ट्रेडर के लॉस की बात कर रहे हो ना, ट्रेडर की।
उसने मेरी सुनी नहीं है ना, वो चैनल देखता ही नहीं है, वो ट्रेडर था ही नहीं। वो तो बंदा है नॉर्मल, वो तो सब्ज़ी वाला है या दुकान वाला है या बहुत अमीर इंसान है जो शान शौकत इंसान बैठता
तो हमारे नेताओं ने इन्वेस्ट करने को बोला, कहीं ट्रेडिंग करने को नहीं बोला। देखिए, I am not devil's lawyer और डिफेंस लॉयर या बैंक किसी का नहीं, उन्होंने ट्रेडिंग करने को नहीं बोला, उन्होंने बोला मार्केट बहुत ऊपर जाना है, माल लेके बाहर नहीं थी।
हाँ।
अब आपको समझना है, आपको समझना है, बैक टू अपन लॉ पे आ जाते हैं।
चलो।
भाई आर ए रेगुलेशन में, आई ए रेगुलेशन में तो क्लियर है, स्टॉक्स की पर्टिकुलर स्टॉक्स की आनी चाहिए, वो तो मैंने वॉयलेट किया नहीं। अब देखिए कानून के दायरे में मैं काम कर रहा हूँ।
Pump and dump सर, मेरा प्रॉब्लम Pump and dump है, आ नहीं रहा।
देखिए Pump and Dump की अगर आप बात कर रहे हैं तो ये तो बड़ा ही इंटेंस डिस्कशन।
वॉल्यूम वॉल्यूम अपन बात कर रहे थे, छिहत्तर हज़ार करोड़ का वॉल्यूम है तीन जून को ऑप्शंस में, इंडेक्स ऑप्शंस में प्रीमियम टर्नओवर तीन जून का, पाँच जून को है एक लाख तीस हज़ार करोड़ का, छह जून को है सत्तानवे हज़ार करोड़ का, लेकिन बीच में चार जून आया जिसमें दो लाख तेरह हज़ार करोड़ का प्रीमियम टर्नओवर इंडेक्स ऑप्शन में है।
हाँ।
स्टॉक ऑप्शन भी, भी मोर और लेस फोर्टी परसेंट का इंक्रीज है। अगर मैं पाँच छः दिन का डेटा देखूँ, कैपिटल मार्केट में अगर चले जाते हैं स्टॉक का तो उसमें ट्रेड वैल्यू की अगर बात करें, सिर्फ 3 जून को करीब पौने दो लाख करोड़ है, 5 जून को करीब एक लाख छियासी हजार करोड़ है, 6 जून को 1.5 लाख करोड़ है, वापस 4 जून पे आऊंगा तो करीब 2,71,000 करोड़ है, मतलब पौने तीन लाख कम से कम। यहाँ पे भी आप देखेंगे तो thirty five to forty percent का नॉर्मल मार्केट
वॉल्यूम वॉल्यूम इंक्रीज हुआ। अब आप एक चीज़ देखिए, उस दिन के अगर हम रिजल्ट्स की बात कर लें, रिजल्ट्स को अगर हम देखने की कोशिश करें तो एक ट्वेंटी ट्वेंटी जैसा मैच हो गया है, पता ही नहीं चल रहा है कि कौन जीतने वाला है।
हाँ।
हर बॉल पे एक चेंज हो रहा था। अगर आप स्टार्टिंग पोस्टल बैलेट की काउंटिंग से स्टार्ट करके आप फाइनल रिजल्ट तक आए तो ये समझ में नहीं आ रहा था कि कौन जीत रहा है। और तो और आप पाँच और छः को भी स्थिति यही रही है कि ये समझ में नहीं आया है कि सरकार किसकी बनेगी। We know all know what is the reason कि एनडीए को भी अपने कोalition पार्टनर पे कितना यकीन था या है, और जो इंडी गठबंधन है वो भी ये सोच रहा था कि शायद वो उनके जो पार्टनर है, जो हमारे पार्टनर भी रहते हैं पीछे और आगे, वो शायद आ जाएंगे।
correct. हाँ।
तो आप पाँच और छः को भी देखिए कि बड़ा टर्मोइल रहा है, बड़ा चेंजेस रहा है। तो चार को तो बहुत ज़्यादा चेंजेस रहा है, तो मार्केट में वॉल्यूम बहुत ज़्यादा, ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी में बोलूँगा बहुत ज़्यादा रही है। अगर किसी ने माल लेके रखा है, बेच के रखा है, तो अगर उसने पैनिक नहीं किया है तो end, end of the day उसने लॉस नहीं बनाया है, उसने लॉस उसको नहीं हुआ है। लेकिन अभी मैं आपको एक, आपने फिगर दिया, मैं आपको एक फिगर देता हूँ।
हम्म।
मैंने डेटा लिया है जब, जब से मॉडल कोड आया था। मॉडल कोड हमें पता अठारह मार्च से Election कमीशन ने लगा दिया। अभी हम छः जून तक तो देखोगे तो अगर हम क्लोजिंग से क्लो, क्लोजिंग से आठ अठारह मार्च की क्लोजिंग से और छः जून की क्लोजिंग पे देखेंगे तो हम बहुत फिनोमिनल फ़र्क नहीं देखेंगे।
ठीक है।
दो हज़ार ढाई हज़ार पॉइंट का ऊपरी तेजी आई है, मार्केट ऊपर ही गया है अठारह मार्च से लेकर अभी तक। लेकिन अगर हम लो और हाई, क्योंकि आप मार्केट को बहुत अच्छे से समझते हो, लो और हाई, लो और हाई को अगर हम देखेंगे, चार जून के हम लो और हाई को देखते हैं, सेंसेक्स के डेटा को देखते हैं, छह हजार छियासठ पॉइंट की मूवमेंट आई थी बॉटम से टॉप पे। तो आप ट्रेडर के लिए अपॉर्चुनिटी देखिए कितनी ज्यादा थी। तो ये वॉल्यूम हो सकता है ट्रेडर का वॉल्यूम भी हो, ये वॉल्यूम डेफिनेटली मैं कह सकता हूँ जितना मैं मार्केट को समझता हूँ, ये इन्वेस्टर का वॉल्यूम नहीं है।
देखो इसको इसको नहीं, मेरे ख्याल से ये बहुत अच्छा दिन था एक इन्वेस्टर के लिए जिसको पता है कि मार्केट इतनी, मैंने खुद इन्वेस्ट किया है उस दिन, डिस्क्लेमर दे रहा हूँ, बट ये भी चीज़ समझनी ज़रूरी है कि उस दिन मार्केट में बहुत सारे स्टॉक्स कैपिटल मार्केट में बहुत लोएस्ट पॉइंट पे पहुंच गए थे। It was an opportunity to buy, but लोगों को लगता था कि this is an opportunity to make money, buy and sell both, सस्ते पे खरीद के महंगे पे बेचना, बट उनको मिली सस्ते में, मतलब जैसे उन्होंने बाय किया होगा ठा करके गिर गया होगा, वो डर गए होंगे और निकल गए होंगे। This is a general of movement.
तो ये तो आप, ये तो आप हमेशा बोलते हो डरने वाले के लिए तो मार्केट है नहीं, मार्केट में तो जम के बैठना पड़ेगा, समझ के बैठना पड़ेगा, अपनी पूंजी के हिसाब से ट्रेड करना पड़ेगा।
But anyway, मैं ट्रेडर,
आप समझिए, देखिए ट्रेडिंग पूरे चुनाव के दौरान में असीम जी, पूरे चुनाव के दौरान में ये बेस्ट ट्रेडिंग डे था।
एग्जिस्टिंग ट्रेडर इन्वेस्टर की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, अगेन।
एज पर डेटा वॉल्यूम को देख ले। देखिए एक शेयर है, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ बहुत अच्छा। एक शेयर में मूवमेंट नहीं, ट्रेडर से कभी पूछेगा ट्रेडर किसमें ट्रेड करना चाहता है, ट्रेडर उस ट्रेड में उस शेयर में ट्रेड करना चाहता है जिसमें चाल मूवमेंट ज़्यादा होती है। तो चार जून तो चाल का मार्केट था अगर आप देखें
लेकिन एंटिसिपेटेड नहीं था ना ये वाला कि बुल की जगह बियर हो जाएगा। That is the concept.
तो वो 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 रिजल्ट्स के हिसाब से था।
But चलो ठीक है, मैं आगे बढ़ता हूँ।
एक क्वेश्चन है मैं आपको बताना चाहूंगा, मैं टाइम्स ऑफ इंडिया का पढ़ रहा था, why did the PM and HM give specific investment advice to to the five crore family investing in the stock market. एक बात बताइए, investment advice मैं अभी मान लेता हूँ ये पाँच करोड़ सारे डीमैट अकाउंट होल्डर और सारे कैश में काम कर रहे हैं।
चार चार करोड़ अठारह लाख।
For the sake of argument मैं मान लेता हूँ सारे कैश में काम कर रहे हैं। देखिए पहली बात तो आप बार बार कह रहे हो और सारे बड़े बड़े जो ग्लोबल फाइनेंशियल मार्केट के लीडर हैं, मतलब मार्क मोबियस हैं या जिम रोजर, जितने भी बड़े बड़े आप मेरे से ज़्यादा उनको जानते हैं, जो वॉरेन बफे हैं, सारे लोग हैं, वो कभी भी आपको एफ एंड ओ में ट्रेड करने को नहीं कहते।
हम्म।
इनफैक्ट मैं तो अभी बहुत सारे यूएस मार्केट के एक्सपर्ट को सुनता हूँ, दे आर सरप्राइज्ड कि इंडिया का फ्यूचर मार्केट में इतना ज़्यादा ट्रेड हो कैसे रहा है।
नहीं, वो तो सेबी के चेयरपर्सन मैम भी कहती हैं कि शी इज़ आल्सो सरप्राइज कि why people trade in F and O. But see that's the behaviour of the user. उसको कंट्रोल नहीं कर सकते, उसको एजुकेट कर सकते हैं, वो सिर्फ बताया जा सकता है। हम हम यहाँ से कमेंट कर सकते हैं नहीं करना चाहिए, पर वो सुनता नहीं है। बहुत बोला ना, आपको भी पता है, अपन ने बहुत
तो देखिए जो वॉल्यूम आ रहा है, मैं एफ एंड ओ की बात कर दूँ, जो एफ एंड ओ में वॉल्यूम आ रहा है सीम जी, वो तो ट्रेडर का वॉल्यूम है। इन्वेस्टर की वॉल्यूम को अगर आप एफ एंड ओ के वॉल्यूम को इन्वेस्टर के वॉल्यूम से जोड़ रहे हैं, इन्वेस्टमेंट मान रहे हैं ना, तो मेरे हिसाब से वो सही नहीं होगा।
अरे सर ट्रेडर, मैं तो कह रहा हूँ कि मैं तो मैं तो कह रहा हूँ कि सौ में से नब्बे लोगों ने ट्रेडर बनने की कोशिश की होगी, बन इन्वेस्टर गए हैं वो, क्योंकि अब सस्ते में मिल रहा।
आप कैश पे आइए और डिलीवरी भी आइए।
सी अगर वो चार पाँच दिन टिका भी रहता रहता तो बच जाता, क्योंकि आज मार्केट उठ के वापस आ गई है। लेकिन वो तभी डर के भाग गया, और वो डर के ही रहेगा वो हमेशा stock market से, वो वापस नहीं आएगा। वो कहेगा अरे यार छोड़ो यार, करना ही नहीं है। अब ये
मैं पच्चीस साल से मार्केट को देखता हूँ, मैं आपको बताऊं इलेक्शन डे का लोग सालों से इंतजार करते हैं कि इस दिन ट्रेडिंग की अपॉर्चुनिटी है।
Existing traders, yes, existing traders को करना चाहिए। और ये ना हमारे फाइनेंशियल कम्युनिटी के यूट्यूबर्स और इंस्टाग्रामर्स भी बहुत सारे वीडियोस बनाते रहते हैं, इलेक्शन डे स्ट्रेटजी। अरे भैया, जिसको ट्रेडिंग नहीं आती है उसको बोल दो, पहले से डिस्क्लेमर दे दो कि एग्जिस्टिंग लोगों के लिए है, सिर्फ हमारी बात सुन के पैसा मत लगा देना। तो ये ये चीज़ भी थोड़ी सी कंट्रोल करनी चाहिए, क्योंकि नए बंदे ने सिर्फ सुनना है, उसको लगता है कि इलेक्शन डे तो पैसे बनाने वाला दिन है। तो ठीक है, फिर moving out of political front, इसमें मीडिया हाउसेस जो कि जैसे ही शनिवार को वोटिंग ख़त्म होती है साढ़े छः बजे एग्जिट पोल्स आने शुरू हो गए, लोग बैठने शुरू हो गए और तैयार करके बैठे थे बड़ी बड़ी प्रेजेंटेशंस, तीन सौ साठ, तीन सौ सत्तर, बीजेपी एक सौ तीस, एक सौ पच्चीस, I N D A जो भी है।
और ये मोर और लेस सिमिलर फिगर थी अक्रॉस द बोर्ड. लोगों को लगा कि एक मेजोरिटी सरकार बनने वाली है। पता क्या है, investors over a period of time उनको फ़र्क नहीं पड़ता है कि कौन सी सरकार है, एक पॉलिटिकल माइलेज अलग चीज़ है, बट अगर मेजोरिटी की कोई भी सरकार बन रही है ना तो stock market को लेके उनका एक पावर आ जाता है कि यार ये आएगी तो मार्केट चली रहेगी, कंपनियाँ अच्छे से काम करेंगी। इन exit polls ने भी किसी ना किसी तरीके से सबको बायस कर दिया कि यार बीजेपी की खुद की अकेली पार्टी की अपने आप से सरकार आ रही है। ये भी मोर और लेस एक तरीके सा तरीके का इन्फ्लुएंस है। बट इसके बारे
नहीं, ये तो बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस है, ये बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस है, क्योंकि देखिए इन्वेस्ट, आपकी बहुत अच्छी बात है कि इन्वेस्टर को at the end of the day फ़र्क नहीं पड़ता, उसको स्टेबल गवर्नमेंट चाहिए। लेकिन सबसे बड़ा चैलेंज क्या होता है इन्वेस्टर के लिए, किसी भी बिजनेसमैन के लिए, सबसे ज़्यादा वो घबराता किससे है?
करेक्ट
वो घबराता है चेंज कि अब जो नई सरकार आएगी वो पुरानी पॉलिसियों को चलाएगी, आगे बढ़ाएगी, क्वैश कर देगी, खत्म कर देगी, स्ट्राइक ऑफ कर देगी।
करेक्ट।
तो थर्ड जून को एक ऐसा माहौल बना। अभी देखिए सारे exit poll manage थे या नहीं थे, अगर यही किसी और के फेवर में आते तो वो बहुत खुश होते, उस दिन एक पार्टी खुश हो रही थी, नेक्स्ट डे दूसरी पार्टी खुश हो रही थी, तो ये सब चलता रहता है। लेकिन अगर आप exit poll ने उस दिन ये तो दिखाया कि स्टेबल गवर्नमेंट आ रही है, इररेस्पेक्टिव ऑफ किसकी आ रही है, इस पर भी हम नहीं जाते हैं, डेफिनेटली वो जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है वही आगे बढ़ रही है। तो अगर हम ओवरऑल मार्केट का सेंटीमेंट देखें इस वास्ते की गवर्नमेंट रहने वाली है, बहुत सारा टर्मोइल नहीं होने वाला है। इंडस्ट्रियलिस्ट जो होता है, जो बिजनेसमैन होता है, वो असीम जी वो चेंज से बहुत डरता है कि नया नया जो दरोगा कौन आ जाएगा, नया दरोगा कौन आ
पुराने दरोगा, पुराना पुराने दरोगे के साथ चलो हमारे चलता था, बात बन गई थी, रिलेशन बन गया था। अभी नया एस एच ओ आगे आ गया।
नहीं, नहीं, शायद वो, शायद वो चोरों को भगाता रहता था, ये भी कह सकते हैं, शायद वो चोरों को भगाता रहता। अब नया दरोगा आएगा, उसको पता नहीं होगा कि चोर कहाँ से आते हैं, कैसे भगाते हैं, तो बिजनेसमैन को थोड़ा डर हो जाएगा।
चोरों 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 का भागना उस शहर के सिटीजन को फर्क पड़ता है, चोरों को भागना से बिजनेस को फर्क नहीं पड़ता।
नहीं देखिए आपने बोला सेटिंग, तो मैंने उसमें बोला कि
सेटिंग तो बिजनेसमैन की होती है, सेटिंग तो बिजनेसमैन की होती है, नागरिक की नहीं होती।
तो चोरों को डर लग, तो चोरों को, उस, उन्हें, बिजनेसमैन को लगता है कि नया दरोगा आएगा, चोरों को पहचान नहीं पाएगा, हमें नुकसान होगा। तो दोनों सिक्के के दोनों पहलू हैं। तो बिजनेसमैन को बहुत अच्छी बात है आपकी, अगर कि कोई भी सरकार दोबारा से आती है, मार्केट कभी नहीं गिरता, आप कभी भी देखिएगा। ये अगर कांग्रेस भी होती है दोबारा से आ रही होती, मार्केट नहीं गिरता।
करेक्ट
आप पसंद कर रहे हैं, नहीं पसंद करते, पर बिजनेसमैन स्टेबल गवर्नमेंट को पसंद करता है। आम आदमी को बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, वो फॉलोअर होता है, वो बस यूट्यूब और न्यूज़ चैनल पे फॉलो करता है।
करेक्ट, बस ट्विटर ये सब पे, हाँ,
तो इसलिए इसलिए सरकार स्टेबल बन रही थी, ये क्लैरिटी हुई तो बहुत ज़्यादा Exit poll से।
exit polls.
अब exit poll manage थे या नहीं मैनेज थे वो बहुत अलग विषय है, वो हमारे डोमेन से बाहर का विषय है।
ओके ओके अच्छा चलो फाइनल पॉइंट। अब राहुल गांधी का कहना है कि 30 लाख करोड़ का ये स्कैम है एंड अभी इसमें जो भी लोग इन्वॉल्व हैं उनकी नज़र में वो चार लोग हैं, उन्होंने मैनिपुलेट किया है, उन्होंने पार्टनरशिप की है बड़े बड़े बिजनेसमैन इंस्टीट्यूशंस के साथ। अब इसके ऊपर एक जेपीसी जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी बैठनी चाहिए।
और ये जल्दी से जल्दी होना चाहिए। अब इसके दो पहलू हो सकते हैं। पहला पहलू, सच में सब सही कह रहे हैं ये एक्चुअल में ऐसा कुछ हुआ है या नहीं हुआ है, बट कमेटी बैठनी चाहिए। दूसरा, इनका खुद का एजेंडा हो सकता है, क्योंकि इन्होंने अभी आए हैं अपोजिशन में ये, और अपना एक वर्चस्व बनाना चाहते हैं कि हम सरकार को चेक में रखेंगे अब, कि शुरू से ही दबा के रखो कि अगर कोई गलती करते हैं खुद नहीं दबेंगे। तो ये दोनों एंगल से हो सकता है, मतलब एक एजेंडा हो सकता है, दूसरा जेन्युइननेस हो सकती है। डायरेक्शन क्या लेगा वो एग्जैक्टली पता नहीं। तो इसमें जेपीसी का क्या प्रोसीजर होता है?
देखिए देखिए हमारे पीएम ने भी कहा है और पीएम हम सभी के हैं, उन्होंने एक बात कही थी कि मजबूत विपक्ष होना बहुत ज़रूरी है। और मैं ये हम सब मानते हैं डेमोक्रेसी में स्ट्रांग अपोजिशन तो स्ट्रांग गवर्नमेंट से ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आपको बताऊं, अपोजिशन का स्ट्रांग होना बड़ा अजीब सा लगेगा कि सरकार स्ट्रांग होनी चाहिए, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी होनी चाहिए। तो एक लाइन है, power corrupt, absolute power corrupt absolutely. तो मेरा मानना है अगर मेजॉरिटी में थोड़ा इस तरीके का होता है कि अपोजिशन के पास भी बोलने की आज़ादी ज़्यादा होती है और चेक वो उस पावर को यूज़ भी करता है।
हम्म।
सिंह एक बात ये भी है ना, खाली सीटें आनों से कुछ नहीं होगा किसी के पास भी। आ, आपके पास 400 सीटें आ जाएं, 500 सीटें आ जाएं, अगर आप काम नहीं करना चाहते हो तो उस मेजॉरिटी का कोई फ़ायदा नहीं है। और आपके पास ढाई सौ सीटें हो अपोजिशन में, और पर अगर आप ज, जनता के सरोकार के मुद्दे नहीं उठा रहे तो वो, वो भी कोई फ़ायदे की बात नहीं है। हमने बहुत सारे आंदोलनों में विपक्ष को गायब देखा है। सरकार बाद में पीछे आई, पीछे हटी, पर उसमें विपक्ष का कोई रोल नहीं था, उसमें जनता का रोल ज़्यादा था।
एक्चुअली
अब जनता को जब सड़कों पे आ जाना पड़ता है तो फिर विपक्ष का रेलिवेंस खत्म हो जाता है।
हम्म।
मैं आपको, मैं ये मेरा एक हम्बल सबमिशन है, विपक्ष को बहुत स्ट्रांग तरीके से खड़े होना चाहिए। और देखिए, हमारे प्रधानमंत्री ने माना है कि विपक्ष स्ट्रांग होना चाहिए। हर पॉलिटिकल पार्टी चाहती है कि वो पाँच सौ तैंतालीस सीट जीते, लेकिन एंड तो जो फाइनेंशियल मार्केट को नहीं समझता है उसकी एडवाइस में मार्केट में इन्वेस्ट बाय एंड सेल नहीं करना चाहिए। ये आप रेगुलर बता रहे हो। तो किसी ने कहा मार्केट बहुत तेज है या मार्केट नीचे है, उसको अपनी समझ भी लगानी है।
करेक्ट।
और मार्केट में राहुल द्रविड़ जी की तरह अगर जमा रहेगा तो पैसा कमाएगा, अगर वो ट्रेडर बनने के लिए वो अपॉर्चुनिटी, वो क्या मोमेंटम को कैच करने की असीम जी कोशिश करेगा तो लॉस करेगा। अब ये लॉस, आपकी बात को मैं कहीं ना कहीं मानता हूँ। इवन हमारे एक मिनिस्टर ने कहा कि ये एफ आई इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर बाहर के लोगों ने माल बेचा है, पर मैं भी मानता हूँ कि वो भी काफ़ी समझदार लोग हैं, उनको भी समझ में आता है।
हम्म।
तो अगर ये रिटेल वालों ने माल बेचा है तो जो थर्ड को खरीदा है और चार को बेचा है, तो फिर उनको अपनी सोच को बदलना पड़ेगा, उनको अपने मार्केट के मोटिव को समझना पड़ेगा। वो ट्रेडर नहीं है और ये सारी चीज़ें होती रहेंगी उनके साथ।
मैं एक मिनट और जेपीसी पे लगाना चाहूँगा for the interest of audience.
जी
JPC अगर बनती है तो उसका उस पर कौन होता है और कितना समय लगता है ऐसे केसेस? जैसे आपने कहा छः जेपीसीज बैठी हैं, तो ऐसे इस तरह का केस अगर कोई जेपीसी उठाती है तो उसको कितना टाइम लगेगा इसको इन्वेस्टिगेट करने में, और अगर वापस वो उसी सरकार को दे देती है कमेटी रिपोर्ट तो वो अपने खिलाफ एक्शन क्यों लेगी?
देखिए, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, मिनिस्टर्स एक पर्टिकुलर गवर्नमेंट आप समझिए डिसाइड करती है कंपोजिशन ऑफ जेपीसी। उसमें अगर सेंटिटी रखनी है, उसको अच्छे से ये समझाना है कि जनता का फेथ रहे उस कमेटी पे, तो अपोजिशंस के मेंबर्स को भी लिया जाता है।
हम्म।
ये एक जनरल ट्रेंड रहा है, उनकी भी ओपिनियन होती है। वो एक्सपर्ट लोगों को एम्प्लॉय मतलब अपॉइंट भी करते हैं, रेगुलेटरी बॉडी से भी काफ़ी काफ़ी कंप्रहेंसिव रिपोर्ट बनती है और वो सरकार को दी जाती है।
ओके।
अब ये समझिए, सरकार को दी जाती है और सरकार बताती है कि उसने उस रिपोर्ट पे क्या एक्शन लिया है। तो असीम जी, क्या कब कमेटी बनेगी, कौन उसका मेंबर होगा, वो क्या रिपोर्ट देगी, क्योंकि मार्केट को समझना बहुत बड़ा खेल है। किसने माल बेचा, किसने माल खरीदा, किसने कॉल को राइट किया था, किसने पुट को बाय किया था, किसने कहाँ पे माल बेचा था, कहाँ पे खरीदा था। ये बहुत हरकुलियन एक्सरसाइज है। ये ऐसे कह देने से कि 30 लाख करोड़ चला गया है और मार्केट में कुछ नहीं हुआ, मार्केट में इन्वेस्टर का भरोसा बरकरार है, ये दोनों बातें सिरे से गलत है। मैं आपको कहना चाहूँगा, ये चाहे पक्ष बोल रहा है या विपक्ष बोल रहा है, ये दोनों बात सिरे से, क्योंकि इसमें एक बात तो, एक विषय तो है, मैं भी मानता हूँ कि ये मार्केट में इतनी ज़्यादा वॉलेटिलिटी को सेबी को थोड़ा सा देखना चाहिए, उन दिनों पर्टिकुलर उन दिनों पे चेक या बैलेंस लगाना चाहिए।
हम्म।
जैसे कि अभी करेंसी में हो गया है, करेंसी में आप स्पेकुलेशन नहीं कर सकते हो, तो उस दिन कम से कम ये तो और सेबी कर ही सकती है कि जिसके पास होल्डिंग है वही फ्यूचर्स में ट्रेड करे, अपनी पोजीशन को हैज करे, रादर देन कोई भी आके फ्यूचर्स में ट्रेडिंग करने की कोशिश कर रहा है और अपने हाथ जला के जा रहा है। ये आप बहुत अच्छे से समझते हैं।
थोड़ा हाँ बट इस पे तो I am not so sure कि किस तरह से होगा। लेकिन अम, अभी आपकी बात को सुन के ऐसा लग रहा है कि फिर जेपीसी का कोई रेलेवेंस ही नहीं है क्योंकि इसमें कोई
नहीं, मैंने रेलिवेंस रेलिवेंस के बारे में बात नहीं करी। मैंने कहा ये टाइम टेकिंग एक्सरसाइज और ये बहुत ज़्यादा टेक्निकल है। ट्रेड को समझना, ट्रेड को समझना किसने बेचा था, किसके पास, और ये आप एक इन्फॉर्मेशन को समझ, साइडर ट्रेडिंग की इन्फॉर्मेशन नहीं थी, ये तो जनरल थी, सबको बोल रखा है मैंने मान ले, तो इसमें कोई मैनिपुलेशन
नहीं नहीं सर मैं हाँ उस पर नहीं जा रहा हूँ मैं साइड मेरा Pump and Dump पे ही है इसको जो सारा का सारा उसमें है। अच्छा अगर राहुल गांधी इतने कॉन्फिडेंट है तो why doesn't he go to the court और वहाँ पे पिटिशन वगैरह क्यों नहीं डालते हैं?
बिल्कुल सेबी में उनको प्रॉपर कंप्लेंट करनी चाहिए। इनके पास बहुत बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, इन political parties के पास, इनको डेटा इकट्ठा करना चाहिए ब्रोकर से, क्लाइंट से, एक्सचेंजेस से, रेगुलेटरी से, आरटीआई के थ्रू डेटा मांगे हैं। और फिर और
मांगना चाहिए। मतलब सिर्फ़ बोल देने से कुछ नहीं होएगा थोड़ा ग्राउंड वर्क करना पड़ेगा रिसर्च करनी पड़ेगी and then then do the
Aseem ji आप भी कहते हैं, मैं भी कहता हूँ, विपक्ष को होना और स्ट्रांग होना तो अलग विषय है। ये आपको अगर लगता है कि कुछ गलत हुआ है, सरकार भी आपको सपोर्ट करेगी। आरटीआई से तो सारा डेटा मिलेगा, आप आरटीआई से आरटीआई से डेटा की बात कर रहा हूँ, सरकार से मैं ये बात नहीं कर रहा हूँ कि सरकार
वो उसके बारे में उनको नहीं पता। सरकार देखो अगर सच में हुआ है ऐसा तो सरकार नहीं सपोर्ट करेगी। सर कौन
नहीं, आरटीआई से डेटा तो मिलेगा ना आपको,
आरटीआई डेटा मिलेगा बट देन सरकार won't take take an action against itself. I have not seen.
पर डेटा एनालिसिस करना तो आपका काम है ना, डेटा एनालिसिस करना तो कंप्लेनेंट का काम है, हर जगह पे काम है ना कंप्लेनेंट का। Complainant have to prove their their case ना, complainant has to have to prove their case.
हाँ that's true that's true that's that's true.
तो आप डेटा निकलवाइए और डेटा निकालिए। सिर्फ ये कहने से 30 लाख करोड़ मार्केट के उड़ गए हैं, बड़ा वेग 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 स्टेटमेंट। और सरकार का कहना कि कुछ नहीं हुआ, उतना ही वेग वो सरकार का भी है, कुछ नहीं किया। क्योंकि देखिए इन्होंने भी कोई एनालिसिस नहीं करी, इन्होंने सिर्फ प्राइस का डेटा निकाला कि वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हुआ है। वॉल्यूम का लॉस से कोई लेना देना नहीं होता, ये हम आप बहुत अच्छे से समझते हैं। सरकार दूसरे दिन आके कह रही है कुछ भी नहीं हुआ है, सब बढ़िया है।
वो भी वेग है बात। लॉस तो हुआ है। किसी का ना किसी का तो हुआ
लॉस लॉस तो हुआ है डेफिनेटली, अगर इन्वेस्टर का लॉस हुआ है तो वो गलत है, वो समझने की जरूरत है।
है। तो दोनों साइड्स को अगर इस चीज़ के ऊपर कुछ करना है स्ट्रिंजेंटली तो एक्चुअल काम करना पड़ेगा, सिर्फ बातें नहीं। नहीं तो सिर्फ पंद्रह बीस दिन में जैसे आपने कहा ये बात बन के ख़त्म हो जाएगी, फिर नई चीज़ उठाई जाएगी, फिर उसके बाद नहीं, फिर ये चलता रहेगा और हम सब इसी में ही घूमते रहेंगे। But thank you so much.
नहीं, विपक्ष को मजबूती से आना चाहिए। मैं इस टॉपिक पे थोड़ा सा बोलना चाहूँगा कि विपक्ष को मजबूती से आना चाहिए। अगर आप कोई कॉज उठा रहे हो तो उसको लास्ट तक उस कॉज को लेके जाओ, सिर्फ बोल के बोल के जाने से कुछ नहीं होगा। आम जनता के पास ये इतना ना समय है ना इतना उनके पास बैंडविड्थ है कि वो सारा डेटा निकलवाए, उसका एनालाइज करे, फिर उसको आगे प्रोसीड करे। आपके पास बजट्स होते हैं, आपके पास पैसे होते हैं, पार्टीज का बहुत डीप पॉकेट होती है, उन पार्टीज को काम करना चाहिए जनता के हित में। अगर आपको विपक्ष में बैठाला जाता है, ठीक है, ये जो ruling party है ये बहुत सारे स्टेट्स में अपोजिशन पार्टीज भी होती है, तो आप अगर फेडरल स्ट्रक्चर को समझ रहे हो तो आप इस मुद्दे को अंत तक ले जाओ।
हाँ।
सिर्फ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से पक्ष और विपक्ष का काम नहीं होगा।
करेक्ट
असीम जी, आप पिछले दस सालों से ये काम कर रहे हो, इन्वेस्टर को समझा रहे हो, तब शायद कुछ लोग समझे होंगे इस बात को। तो it takes lot of time. तो ये एक दिन में आप
एंड एफर्ट. हाँ।
एफर्ट्स भी लग रहा है। तो मैं इस बात को बोलना चाहूँगा कि अगर विपक्ष के पास कमिंग जो कमिंग विपक्ष है, जो आने वाला विपक्ष है, जब तक सरकार नहीं बनती है तो किसी को पता नहीं है कि कौन विपक्ष है और कौन पक्ष है, ये तो क्लियर है। उनको चाहिए कि वो डेटा इकट्ठा है।
आई आई होप कि अगर एक्चुअल में सच में करना है तो विपक्ष आपकी बात सुने। आई एग्री विद दिस. और अगर सच में कुछ नहीं करना है तो जो करते जा रहे हो करते रहो। Thank you so much Vikas ji for sharing this in depth. और आपने काफ़ी गाइडेंस दी है अलग अलग तरह के एंटिटीज़ को, चाहे वो सरकार खुद क्यों ना हो, अपोजिशन क्यों ना हो, रिटेल ट्रेडर क्यों ना हो। And I am pretty sure this is gonna be helpful for everyone.
नहीं, हम और आप तो बिल्कुल निष्पक्ष है, किसी के मानने या ना मानने से ये बदल नहीं जाएगा, पर हम और आप निष्पक्ष है। निष्पक्ष लोग जो भी जिसकी भी गलती है उस पर बोलेंगे और हमारी जो स्ट्रेंथ में हम कहना चाहेंगे और समझाना चाहेंगे कि लोगों को लोगों को तो सेंसिबल बनना पड़ेगा। असीम जी, ट्रेडिंग में इन्वेस्टर से ट्रेडर बन जाते हैं और ट्रेडर से इन्वेस्टर बन जाते हैं, <laughs> तो वो जो इंटरचेंज है वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
Moral great great. Thank you so much Vikas ji, and hopefully this helps.